नमस्कार दोस्तों मैं अर्पित कपुर अपने इस यूट्यूब चैनल पर आप लोगों का स्वागत करता हूं MS Access में मेरा यह साथवाँ वीडियो है पिछले वीडियो से में मैंने आप लोगों को रिपोर्ट बनाना सिखाया क्वेरी बनाना सिखाया फॉर्म बनाना सिखाया टेबल बनाना सिखाया मैंने आप लोगों को एक बात बताई थी कि क्वेरी जो होती है वो दो टैप की होती है एक एक्षिन और जूसरी नोन एक्षिन मैंने बताया? नोन एक्ष टेविक बनाना बहुत असान होता प्र एक्षिन क्योरी थोड़ा ने आती तो एक्षिन क्वेरी सीखना थोड़ा मुश्किल काम है तो आज मैं आप Is को Action Query बताऊँगा Action query मैं में Maketable Query Division बनाना बताऊँगा तो चलिए बिना स्कोई समय का हूए हम लोग शुरू करते हैं valeur Action Queries में getable query में में टो मैं MS Access open कर लेता हूँ रही एसके बिनार create टैब में जाता है चैसे मैंने हमेशा बताई सब तोते आ विजर्ड में जाएंगे, simple query लेंगे, then click on the ok button, सारे fields select कर लेता हूं, EMP नाम की table मेंने बना रखी है, EMPNO, E-name, department, designation, इस सारे field मेंने ले लिए, then click on the next button, again click on the next button, modify मैंने हमेशा आप लोगों को बताया है कि किस काम में आता है, कि table के अंदर अगर आप modify the design query यूज करेंगे, तो आप लोगों की design view के अंदर आप लोगों की ये query wizard कुलता है, तो इसका नाम मैं दे देता हूं, action query, oh sorry, make table query, then click on the finish button, देखिए, ये query wizard आप लोगों के सामने खुल गया, अब मैं चाहता हूं मुझे उन लोगों का नाम बताओ, जो sales department में काम करते हैं, तो उन लोगों का नाम इसने बताया है, जो sales department में काम करते हैं, फिराल एक ही जना sales department में काम करता है, ठीक है, अब मैं चाहता हूं कि ये, जो record है, वो EMP table से हटकर sales table में चले जाए, तो sales table जाहिर से बात हैं, मुझे बनानी पड़ेगी, तो create tab में गए, table में गए, right click किया, then click on the design views का नाम दे दिया मैंने sales, then click on the ok button, अब मैं इसकी primary की हटा देता हूँ, और इसके अंदर एक ही field ले ले लेता हूँ, EMPNO, और number ले ले लेता हूँ, देखिए गर मैंने इसके अंदर कोई record insert नहीं किया है, सिर्फ एक ही field लिया है, अब automatically सारे के सारे records, सारे के सारे fields बन जाएंगे, इसके अंदर से, इसके अंदर, अब मैं वापिस से make table query खोलता हूँ, इसके design view में जाता हूँ, और ये देखिए make table query है, append query है, update query है, delete query है, इस सारी queries में आप लोगों को next videos में बता हूँँ, अब फिलाल मैं make table query बताता हूँ, आप लोगों को, make table query के अंदर जाएंगे हम लोग, then, उसके बाद, ये record मुझे किस table में भीजना है, sales table में भीजना है, तो stable का नाम select किया मैंने, then click on the ok button, ok button के उपर click करती ही, मैं run option के उपर click करता हूँ, तो देखिए, मेरे सामने लिखावा आगया, the existing table sales will be deleted from the run of the query, ये बोल रहा है कि, जो भी record होगा, वो sales table में चले जाएगा, मैंने बोला, हाँ भेजो उसको, अब ये बोल रहा है, एक record जाएगा, अगर मान लीजे, दो विक्तियों के नाम होते हैं, तो वन रो की जगा, टू रो या थ्री रो लिखा हुआ आ जाता, अब मैं इसके उपर, yes बटन के उपर click करता हूँ, देखिए, yes बटन के उपर मैंने click किया, मैं इस query को save करता हूँ, तो देखिए, ये make table query का निशान मनावा आ गया है, पहले simple query table का निशान मना वा रहा रहा था, अब मैं stable को close करता हूँ, अब sales table देखिए, मैं आपके आँखों के सामने, खोल के देखता हूँ, तो देखिए, 101, location, sales, director, और देखिए, ये सारे fields के नाम automatically बन गए, जो कि मैंने बनाए नहीं थे, तो मेरे साब से, आप लोगों को make table query समझ में आई होगी, आज के लिए बस इतना ही, next वीडियो में मैं आप लोगों को append query सिखाऊंगा, thank you,